बिहार के शिक्षा मंत्री Chandrasekhar के Ramcharitmanas पर दिए गए बयान पर सियासी संग्राम जारी है। विपक्ष तो लगातार सवाल उठा ही रही, साथ ही सत्ता पक्ष के लोग भी इस बयान का लगातार विरोध कर रहे हैं। जेडीयू ने तो इतना तक कह दिया कि शिक्षा मंत्री को माफी मांगना चाहिए। बीजेपी भी इस्तीफे की मांग कर रही है। ऐसे में अब ये चर्चा तेज है कि क्या अब Kartik Master और सुधाकर सिंह के बाद क्या Chandrasekhar की बारी है? क्या अब Ramcharitmanas अब Chandrasekhar की नैया ले डूबेगी? क्योंकि मंत्री ने तो साफ कह दिया है कि वो माफी नहीं मांगने वाले हैं, वो अपने बयान पर अडिग हैं और अडिग रहेंगे। इधर इस विवादित बोल पर अयोध्या के एक संत ने भी विवादित बयान दे दिया है। संत ने तल्ख बयान देते हुए Chandrasekhar की जीभ काट कर लाने वाले को 10 करोड़ के इनाम की भी घोषणा कर दी है। तो आइए अब आपको समझाते हैं कि आखिर शिक्षा मंत्री के इस बयान से बिहार की राजनीति पर कितना असर पड़ने वाला है। Chandrasekhar ने Ramcharitmanas सहित 3 ग्रंथों के नाम नफरती किताबों के रूप में गिना दिए। उनका बयान राजनीतिक तौर पर क्या असर डालेगा ये तो समय के गर्भ में है, लेकिन इतना तो तय है कि हिंदुओं की आस्था पर उन्होंने कड़ा प्रहार किया है। प्रोफेसर Chandrasekhar छात्रों को Ramcharitmanas के इस अधम जाति में विद्या पाए भयु यथा अही दूध पिलाए चौपाई को सुनाया। इसका अर्थ बताते हुए उन्होंने कहा कि अधम का मतलब नीच होता है। उस वक्त नीच जाति को शिक्षा ग्रहण करने का अधिकार नहीं था। इस चौपाई का अर्थ है जिस प्रकार से सांप के दूध पीने से दूध विषैला हो जाता है, उसी प्रकार शूद्रों यानी कि नीच जाति को शिक्षा देने से वे और खतरनाक हो जाते हैं। शिक्षा मंत्री ने आगे कहा कि इसको बाबा साहेब अंबेडकर ने बताया था कि ये जो ग्रंथ समाज में नफरत फैलाने वाला है, एक युग में मनुस्मृति, दूसरे युग में Ramcharitmanas और तीसरे युग में गोलवलकर की किताब बंच ऑफ थॉट्स, ये सब समाज में नफरत फैलाने का काम करते हैं। मांझी को तो कम से कम Ramcharitmanas में अच्छी बातें भी दिखती हैं, लेकिन Chandrasekhar को ये नफरती ग्रंथ लगता है। Chandrasekhar के बयान पर अब विवाद शुरू हो गया है। ये बयान हिंदुओं की आस्था से खिलवाड़ खतरनाक साबित हो सकता है और इसका सीधा लाभ बीजेपी को मिल सकता है। बीजेपी अभी हिंदुओं की सबसे बड़ी पैरोकार पार्टी मानी जाती है। अयोध्या में राम मंदिर के नाम पर ही वो अभी देश की बागडोर संभाल रही है। दूसरी ओर हिंदू वोटों की परवाह किए बगैर Chandrasekhar जैसे नेता हिंदू भावनाओं को आहत करने में लगे हैं। बीजेपी इस मुद्दे को भुनाने में पीछे नहीं रहेगी। बिहार भाजपा के नेता विजय कुमार सिन्हा ने सीएम नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव को Chandrasekhar के इस बयान के लिए बर्खास्त करने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि Chandrasekhar के बयान ने करोड़ों हिंदुओं की भावना को आहत किया है। अगर नीतीश जी और तेजस्वी जी इनके बयान से सहमत हैं तो अपनी स्थिति स्पष्ट करें। हालांकि जगदानंद सिंह ने साफ कह दिया है कि राजद शिक्षा मंत्री के साथ है।
और उन्हें डरने की जरूरत नहीं है। वहीं नीतीश कुमार ने इस बयान के बारे में जानकारी नहीं होने की बात कही है। अब ऐसे में सवाल यही उठ रहा है कि Ramcharitmanas पर दिए गए बयान क्या Chandrashekhar की भी नैया ले डूबेगी? तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Livecities. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें Facebook पर भी फॉलो करें और Twitter पर भी फॉलो करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।